Hello friends, I am Priyanshu Singh, welcome to Education Basket. तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने लाइफ प्रोसेस पार्ट वन में न्यूट्रिशन और रिस्पिरेशन कंप्लीट कर लिया था और हम इस वीडियो में देखने वाले हैं दो अगले लाइफ प्रोसेस जो कि ट्रांसपोर्टेशन और एक्सक्रेशन। तो चलिए ट्रांसपोर्टेशन से स्टार्ट करते हैं। गाइस, ट्रांसपोर्ट बॉडी में हमारे ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट पाया जाता है जिसको हम ब्लड बोलते हैं, इसको हम ब्लड बोलते हैं। जैसे कि और बाहर कुछ ना कुछ ट्रांसपोर्ट करने के लिए, कुछ ना कुछ ट्रांसपोर्ट करने के लिए हमको किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। उसी तरीके से हमारी बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो ब्लड है वो ट्रांसपोर्ट मीडियम का वर्क करता है। तो ब्लड क्या है, आप क्लास नाइन्थ में पढ़े होंगे कि ब्लड एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है जो कि सर्कुलेट करता है पूरे एक क्लोज सिस्टम को ब्लड वेसल्स के। कंपोनेंट क्या है, क्या क्या होते हैं ब्लड्स के, मतलब ब्लड्स के अंदर क्या क्या पाया जाता है। तो पहला कंपोनेंट है ब्लड्स के अंदर प्लाज्मा, दूसरा है ब्लड कॉर्पस्कल्स जिसमें कि रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स और वाइट ब्लड कॉर्पस्कल्स आते हैं, और तीसरा है प्लेटलेट्स। चलिए पहले देखते हैं कि प्लाज्मा क्या होता है। तो प्लाज्मा एक स्टेराइल लिक्विड है जिस जो कि 92% वाटर कंटेन करके रखता है, और जो 8% होते हैं उसमें जैसे कि साल्ट है, प्रोटीन्स है, विटामिन्स है, ऐसी चीज़ें रहती हैं। और इसका वर्क क्या है, इसका फंक्शन क्या है, ये ट्रां-, फूड ट्रांसपोर्ट करता है, सी ओ टू ट्रांसपोर्ट करता है और नाइट्रोजीनियस वेस्ट जितने भी बॉडी में प्रोड्यूस्ड हुए हैं उन सबको ट्रांसपोर्ट करता है। रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स क्या होते हैं, रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स रेड क्यों होते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक इसमें पिगमेंट होता है जो कि हीमोग्लोबिन, जिसकी वजह से ये हमारा जो ब्लड है वो रेड होता है। और इस पिगमेंट की एक बहुत बड़ी एक तरीके से बोल सकते हैं कि खासियत है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा एफिनिटी है ऑक्सीजन को बाइंड करने की, और ये ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन में वर्क करता है। और अगला है वाइट ब्लड कॉर्पस्कल्स। तो वाइट ब्लड कॉर्पस्कल्स क्या होता है, इसको हम ये भी बोलते हैं कि soldier of the soldier cells of the body, because ये हमको जितने भी बाहर से जो फॉरेन बैक्टीरियाज आते हैं उनको किल करता है और हमारे बॉडी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो ये इंजेस्ट एंड डिस्ट्रॉय करता है बैक्टीरिया को, और जो भी इन्फेक्शंस होते हैं, मतलब कि जो भी इम्यून इम्यूनिटी होती है वो इन्हीं ब्लड सेल्स के ऊपर डिपेंड करती है, इम्यून सिस्टम। ये जो है इस इन्फेक्शन को स्प्रेड होने से, फैलने से भी हमको प्रिवेंट करता है हमारी बॉडी को। प्लेटलेट्स क्या होते हैं, प्लेटलेट्स जो है ब्लड क्लॉटिंग के में वर्क करते हैं। प्लेटलेट्स जो है ब्लड क्लॉटिंग में वर्क करते हैं, मतलब कि जैसे कि अगर किसी प्ले किसी की प्लेटलेट्स से जो है कम है या फिर किसी की प्लेटलेट्स ज़्यादा है तो वो ब्लड क्लॉटिंग पे फ़र्क पड़ता है।
ब्लड क्लॉटिंग मतलब कि कहीं अगर आपके चोट लग गई तो कितनी जल्दी आपका ब्लड रुक जाता है, मतलब कि ब्लाइंड जो ब्लीड होता रहता है वो कितनी जल्दी रुक जाता है, बहता रहता है, तो उसको ब्लड क्लॉटिंग बोलते हैं। जितनी ज़्यादा जिसकी प्लेटलेट्स मतलब कि इसकी रेंज है कि ए, मुझे क्लियर नहीं है बट शायद टू फिफ्टी लाख से फोर फिफ्टी लाख के बीच में होनी चाहिए एक अच्छे हेल्दी ह्यूमन के अंदर। तो चलिए अगला देखते हैं। फ़ंक्शंस क्या है ब्लड का, ब्लड के फ़ंक्शंस क्या हैं। तो देखो सबसे पहला फ़ंक्शंस ब्लड का यही है कि ट्रांसपोर्ट करना। किस चीज़ का ट्रांसपोर्ट करना, फूड का ट्रांसपोर्ट करना, गैसेस का ट्रांसपोर्ट करना, नाइट्रोजनस वेस्ट का ट्रांसपोर्ट करना। तो ऑक्सीजन जो है लंग्स से सेल तक, ऑक्सीजन लंग्स से लेकर हमारे बॉडी के एक एक सेल तक जाती है। किसकी मदद से जाती है? ब्लड की मदद से। और उसको कौन बाइंड करके ले जाता है? हेमोग्लोबिन, जो कि ब्लड्स में पाया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड भी जो है टिश्यूज से लंग्स में आती है, जो जो कि प्लाज्मा में पहले से ही मिली हुई रहती है। ट्रांसपोर्ट, न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्ट होता है। पहले तो हमने देखा रिस्पायरेटरी गैसेस का ट्रांसपोर्ट, और दूसरा ये न्यूट्रिएंट का भी ट्रांसपोर्ट करता है। जैसे कि अब्जॉर्प्शन में आपने देखा होगा स्मॉल इंटेस्टाइन में हमने न्यूट्रिशन में देखा कि विलाई प्रेजेंट होती हैं जो कि सरफेस एरिया इंक्रीज़ कर देती हैं, और उसके बाद वहाँ पर छोटे छोटे ब्लड कैपिलरीज होती हैं जो कि उसको ऑब्जर्व कर लेती हैं। तो उन ब्लड कैपिलरीज में क्या होता है? ब्लड होता है। तो ऑब्जॉर्प्शन, डाइजेस्टेड फ़ूड के ऑब्जॉर्प्शन में भी ये काम करता है। अगला है ट्रांसपोर्ट ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट, जैसे यूरिया है, यूरिक एसिड है, किडनी में जितने भी प्रोड्यूस होते हैं इन सबको जो ब्लड है ट्रांसपोर्ट करता है, यही नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं। अगला है कि हमको बचाता है, इन्फेक्शन से बचाता है। जैसे जो डब्ल्यू बी सी, जैसे हमने बोला इसको सोल्जर सेल्स भी बोलते हैं, तो डब्ल्यू बी सी जो है बैक्टीरिया को इनग्लफ मारता है और हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करता है। और ह्यूमन हार्ट का स्ट्रक्चर है कि ये इस देखिए अगले स्लाइड में देखेंगे इसको अच्छे से। तो ये जो ह्यूमन हार्ट में स्ट्रक्चर मस्कुलर एक जो हार्ट है ये एक मस्कुलर ऑर्गन है। ये किस मसल से बना होता है? एक स्पेशल मसल होती है, आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा टिश्यूज चैप्टर में, कार्डियक मसल से बनी होती है। ये देखिए, और ये हमारे चेस्ट के मिडिल में लेफ्ट साइड जो है लोकेट होता है। और हमारे ह्यूमन हार्ट में फोर चैम्बर्स होते हैं, टू अपर चैम्बर्स होते हैं जिसको हम आर्टिया बोलते हैं, और टू लोअर चैम्बर्स होते हैं जिनको हम वेंट्रिकल बोलते हैं। तो क्या होता है कि इसका प्लूरल में आर्टिया बोलते हैं। तो जो ऊपर वाले चैम्बर्स होते हैं वो थिन वाल्ड होते हैं, और जो नीचे वाले होते हैं वो थिक वाल्ड होते हैं। क्यों? अभी इसका रीज़न भी हम आगे देखेंगे।
ह्यूमन हार्ट का स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि जैसे कि देखिए सबसे पहले ये जो पल्मोनरी, देखिए जितनी भी वेन्स होती हैं वो सारी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करके ले जाती हैं और जितनी भी आर्टरीज होती हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। बट एक एक्सेप्शन है कि जो पल्मोनरी वेन है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स से ले लाती है हार्ट तक, और जो पल्मोनरी आर्टरी है वो हार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाती है लंग्स तक। तो देखिए ये जो पहली बार ये है, इधर से ये जो ऑक्सीजनेटेड ये पल्मोनरी आर्टरी है, नहीं पहले देखिए लंग्स से आया पल्मोनरी वेन्स के थ्रू, लंग्स से हमारे पल्मोनरी वेन्स के थ्रू आया लेफ्ट आर्टियम में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड गया लेफ्ट वेंट्रिकल में और उसके बाद फिर वो इधर ये यहाँ से पंप होता है और मेन अरोटा के थ्रू ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरी बॉडी में पहुँच जाता है, पूरी बॉडी में पहुँच जाता है। उसके बाद क्या होता है कि ये जो है वेना कावा है, ये जो वेना कावा है ये इसके थ्रू जो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरी बॉडी से आता है राइट आर्ट्रियम, राइट आर्ट्रियम से फिर हम ये जो है राइट वेंट्रिकल में जाता है, उसके बाद फिर ये पंप करता है तो ये सारा oxygen deoxygenated blood pulmonary artery में जाता है। उसके बाद फिर ये डायरेक्ट लंग्स में पहुंच जाता है जहां एक्सचेंजिंग ऑफ गैसेस होता है। फिर वैसा प्रोसेस होता है पल्मोनरी वेन्स में ऑक्सीजनेटेड आता है, फिर ए, फिर मेन एरोटा के थ्रू पूरी बॉडी में पहुंच जाता है, ऐसे ही चलता रहता है। तो जो राइट आर्ट्रियम एंड जो है लेफ्ट साइड एक सेपरेट करके रखता है, जिसको हम एक सेप्टम के थ्रू, जिसके मतलब कि ये, ये यहाँ पर ये जो वॉल होती हैं जो जैसे कि राइट है और लेफ्ट है, तो ये राइट है ये लेफ्ट है, तो यहाँ पर एक सेप्टन होता है जो कि इन दोनों को, इन दोनों का ब्लड कोलैप्स ना हो पाए उससे हमको प्रिवेंट करता है। और जो ये वॉल्स होती हैं ये जो है वॉल से ब्लड के बैक फ्लो को प्रिवेंट करते हैं, जैसे कि अभी ऐसे जा रहा तो दोबारा वापस ना पाए, एक ही डायरेक्शन में वाल, एक, एक ही डायरेक्शन में वॉल खुलती हैं और एक ही डायरेक्शन में ब्लड का फ्लो होता है। वर्किंग क्या है हार्ट की, जैसे अभी हम पीछे देखें जो कार्डियक साइकिल, हम हार्ट की वर्किंग को कार्डियक साइकिल भी बोलते हैं बिकॉज ये कार्डियक मसल केवल हमारे बॉडी में हार्ट में पाई जाती है। तो cardiac cycle consist one heart beat that is cycle of contraction and relaxation. एक हार्ट बीट में क्या होता है, एक कार्डियक साइकिल में एक बार हार्ट बीट होती है, उसमें से हार्ट एक बार कंट्रैक्ट और रिलैक्स करता है। जैसे ये सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा, तो सुपीरियर वेना कावा वो हमारे अपर पार्ट के बॉडी के अपर पार्ट का सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आती है, जो इंफीरियर वेना कावा बॉडी के सारे लोअर पार्ट का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आती है। फिर ये जाती है राइट आर्ट्रियम में, यहाँ पर एक ट्राइकास्पिड वाल्व पाई जाती है। और फिर ये राइट आर्ट्रियम के बाद फिर ये राइट आर्ट्रियम के बाद राइट वे ये राइट वेंट्रिकल में जाती है, राइट वेंट्रिकल में ये pulmonary artery pulmonary artery lungs में ले जाती है इस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, वहाँ पर डिफ्यूजन के थ्रू एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है। उसके बाद ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो जाता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वेन में आता है, फिर बाइकास्पिड वाल्व बीच में प्रेजेंट होती है। उसके बाद फिर लेफ्ट आरिकल में पहुँच जाता है, लेफ्ट आरिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है, फिर ये मेन अरोटा में जाता है, मेन अरोटा के से पूरे अदर पार्ट्स ऑफ बॉडी में चला जाता है पूरा oxygenated blood. Heart other animal में, अभी तो हमने ह्यूमन में देखा कि ह्यूमन हार्ट फोर चैम्बर्स का होता है, अदर एनिमल में कैसे होता है? तो heart in other animals, in birds और मैमल्स में देखते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड सेपरेट होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से, जैसे हमारे ह्यूमंस में होता है। और इसमें भी oxygen efficient supply of oxygen, high energy and maintain their body temperature. Okay. और एम्फीबियन में क्या होता है, एम्फीबियन में थ्री चैम्बर हार्ट होता है, जो कि इनका जो है कम्प्लीटली सेपरेटेड नहीं रहता, जैसे ह्यूमंस में होता है कि फोर चैम्बर हार्ट होता है, ह्यूमंस में जैसे ये फोर चैम्बर हार्ट होता है, तो इधर अगर ज़्यादा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, इधर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, इधर ऑक्सीजनेटेड ब्लड, इधर ऑक्सीजनेटेड ब्लड, इस सेप्टम के थ्रू ये अलग रहते हैं। बट क्या होता है कि जो एम्फीबियंस होते हैं, एम्फीबियन का थ्री चैम्बर्स हार्ट होता है। ये ऐसे तो अगर इनके इसमें टोटली पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कम्प्लीटली और ऑक्सीजनेटेड ब्लड सेपरेट नहीं रहता है। बॉडी टेम्परेचर इनका इन्वायरमेंट में जगह जगह पे वेरी करता है। फिश में क्या होता है, केवल टू चैम्बर हार्ट होता है, जिसमें जो ऑक्सी मतलब इनका एक्सचेंज ऑफ गैसेस गिल्स के थ्रू होता है। ओके, अब वर्किंग ऑफ हार्ट मीन्स की डबल सर्कुलेशन। तो डबल सर्कुलेशन कैसे कि मतलब एक बार ए, हमारी बॉडी के ऊपर वाले पार्ट में जाता है, एक बार फिर नीचे वाले पार्ट में जाता है, तो इसी को मतलब कि डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। तो देखिए कि blood passes through the heart twice in one complete cycle, दो बार हमारे बॉडी बॉडी में जाता है, इसी को हम डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। पेस मेकर क्या है, एक small mass of muscles cells है जो कि राइट आर्ट्रियम के नियर होती है, जहाँ पर जस्ट ओपनिंग होता है, वेना कावा का ओपनिंग होता है। और ये जो है एसए नोड होती है, सीनो आर्ट्रियल नोड, तो इन ये जो है हमारे हार्ट बीट को मेंटेन करके रखती है। और इन केस अगर इसका फेलियर हो जाता है तो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो कि पेस मेकर वो इम्प्लांट की जाती है। ईसीजी क्या है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो ये जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है हमारे इलेक्ट्रिकल चेंज का हार्ट बीट को, इसी को जो रिकॉर्ड किया जाता है, इसके रेट को, इसके रिदम को हार्ट के ईसीजी के थ्रू, जो उसमें इलेक्ट्रॉड्स इलेक्ट्रोड्स होते हैं उसकी हेल्प से।
Types of blood vessels, types of blood vessels में देखिए टू टाइप्स के हैं, एक आर्टरीज है, दूसरा वेन है और तीसरी कैपिलरीज है। बट हम मेनली डिफरेंस आर्टरीज और वेन्स में आता है। तो आर्टरीज क्या होती है, थिक वाल्ड होती हैं, ये थिन वाल होती है, ये डीप सीटेड होती हैं, ये सुपरफिशियल होती हैं। ये ब्लड लेकर आ जाती हैं हार्ट से पूरी बॉडी में, और ये ब्लड लेकर आती हैं पूरी बॉडी से हार्ट में। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, बट एक एक्सेप्शन है कि pulmonary artery deoxygenated blood carry करती है, और ये सारी वेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, बट एक एक्सेप्शन है कि pulmonary veins oxygenated blood carry करती है। इसमें कोई वॉल्व प्रेजेंट नहीं होती है कि मतलब कि इनका बैक फ्लो हो सकता है, इनमें कोई ऐसी वॉल नहीं प्रेजेंट होती है। बट जो वेंस में होता है तो इनमें ऐसी वॉल प्रेजेंट होती है, केवल एक ही तरफ खुलती है, अब दोबारा ऐसे ब्लड नहीं जा सकता। सपोज ऐसे है तो अगर इस डायरेक्शन में ब्लड फ्लो हो रहा है तो दोबारा वापस से ये इधर नहीं हो सकता, क्योंकि इधर के लिए ओपन ही नहीं होगा। ऐसा किसमें होता है, ऐसा वेंस में होता है कि वॉल्स प्रेजेंट होती हैं, बट आर्टरीज में कोई वॉल प्रेजेंट नहीं होती। क्यों? क्योंकि भाई डीऑक्सीजनेटेड ब्लड तो सॉरी ऑक्सीजन ऑक्सीजन तो सारे सेल को चाहिए मेटाबॉलिक एक्टिविटी परफॉर्म करने के लिए, और जल्दी से चाहिए तो बहुत स्पीड से ब्लड आर्टरीज में फ्लो होता है, इसलिए इसमें कोई वॉल्स प्रेजेंट नहीं होती हैं। अगला देखते हैं कैपिलरीज क्या है। तो कैपिलरीज देखिए कि ये जो आर्टरीज सेवरल डिवाइड होती रहती है, डिवाइड होते रहते तो फिर और थिन होती जाती हैं, थिन होती जाती हैं, इसी को हम कैपिलरीज कहते हैं। जैसे कि अगर हम कहें जैसे ये अभी ऐसी आर्टरीज हैं, अभी ऐसी हैं, अब जब ये और अंदर जाएंगे डीप तो हमारे सेल्स जैसे छोटे छोटे होते जाते हैं तो फिर ये ऐसे डिवाइड हो जाएंगे, फिर ये और आगे ये गई तो ये ऐसे डिवाइड हो गई, ये ऐसे डिवाइड हो गई, ये ऐसे डिवाइड हो गई, ये छोटे छोटे डिवाइड होते चली जाती हैं। तो इसी को हम बोलते हैं आर्टरीज, इसी को हम बोलते हैं आर्टरीज। ये क्या सो गाइस हम इसी को बोलते हैं कैपिलरीज। वो थोड़ा क्लिक हो गया था तो कट गया था, सॉरी उसके लिए। तो एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स होता है जहाँ पर कि बहुत थे थिन वॉल्स प्रेजेंट होती है, जहाँ पर हमारी आर्टरीज या वेंस नहीं पहुँच पाती, तो वहाँ पर कैपिलरीज के थ्रू होता है। कैपिलरीज जो है फिर बाद में वेन वेंस के थ्रू ज्वाइन हो जाती हैं। अब देखिए हम इसमें इतना पढ़ लेते तो कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, जैसे कि what is transportation of material क्या होता है। तो ये एक ऐसा प्रोसेस होता है मूवमेंट ऑक्सीजन का, C O two waste, C O two का, और जितने भी वेस्ट सब्सटेंस हैं और जो हमारे ग्लैंड्स के थ्रू सेक्रेट होते हैं, जहाँ पर इसको पहुँचाना होता है, जहाँ पर इसकी अवेलेबिलिटी होती है, और जो हमारे बॉडी को नीड नहीं है उसको बाहर करना थ्रू एक्सक्रीटरी ऑर्गन से, यही होता है हमारा ट्रांसपोर्टेशन। रीज़न देना है, अगला क्वेश्चन है, रीज़न देना है oxygenated and deoxygenated blood are separate in heart of mammals के। तो ये जो है हमारे जो मैमल्स में होता है कि जल्दी से हाईली सप्लाई की ज़रूरत होती है, बहुत तेज़ सप्लाई की ज़रूरत है ऑक्सीजन की। और ये जो है जिससे कि हमारी जो हाई एनर्जी, हमको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है मैमल्स को, वो फुलफिल हो सके। और ये वार्म ब्लडेड एनिमल होते हैं जो कि इनके बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। अगर ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अगर मिक्स हो जाएगा तो फिर उतनी जल्दी ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी, तो उतनी एनर्जी नहीं रिक्वायर नहीं मिल पाएगी, एनर्जी की जो नीड है फुलफिल नहीं हो पाएगी और फिर गड़बड़ा जाएगा ना सिस्टम आगे, फिर आप समझ रहे हैं क्या हो जाएगा। दूसरा रीजन देना है वेंट्रिकल्स थिक होती, तो वेंट्रिकल्स जो है थिक क्यों होते हैं? बिकॉज देखिए क्या होता है ऐसे कि ये जैसे हुआ हार्ट, ये ये तो अभी इधर से तो ब्लड आएगा, ये राइट आर्टरिया में ब्लड आ गया, बट अब क्या होगा कि डायरेक्ट पूरा प्रेशर तो पड़ेगा, जब यहाँ से वॉल्व ये ऐसे खुलेगा तो प्रेशर तो पड़ेगा ना वेंट्रिकल्स पे, इधर से भी समझ लो ब्लड आ गया, ये वॉल्स खुली तो पूरा प्रेशर पड़ेगा वेंट्रिकल्स पे, तो ये मतलब कि ब्रेक ना हो जाए इसके लिए जो हमारी ये वेंट्रिकल्स होते हैं वो ठीक होती है as compare to article atria. Okay, I hope ये भी समझ, ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। यही लिखा है कि वेरियस बॉडी पार्ट्स से यहाँ पर ब्लड मतलब कि पंप होता है। Why are ventricle having thick wall, फिर वही question, to pump blood into various organ ventricles have thicker muscular walls than arteries. अगला देखते हैं कि इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स क्या हैं ब्लड्स के। तो गाइस मैं इसकी पीडीएफ डाल दूंगा, आप ये क्वेश्चन देख लीजिए, जो ना समझ में आए आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, हम तब तक आगे देखते हैं। तो अब देखते हैं कि मटेरियल जो है ट्रांसपोर्टेशन मटेरियल प्लांट में कैसे होता है। तो प्लांट में कैसे होता है ट्रांसपोर्ट, तो प्लांट के पास कुछ स्पेशलाइज्ड कंडक्टिंग टिश्यू होती है जो कि आप पढ़ के आए हैं, उसमें कॉम्प्लेक्स टिश्यूज पाई जाती हैं। एक है जाइलम, एक है फ्लोएम। तो आप ये क्लास नाइन्थ में अच्छे से पढ़ कर आए हैं। तो जो प्लांट्स के पास स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू होती है, पहला है जाइलम, दूसरा है फ्लोएम, इसको हम वास्कुलर बंडल भी बोलते हैं। तो जाइलम क्या है, ये जो है वाटर के ट्रांसपोर्टेशन, जो भी मिनरल्स डिजॉल्व हैं इनको रूट से अपवर्ड जहाँ पर मतलब कि इसकी रिक्वायरमेंट है वहाँ पर पहुँचाता है। जाइलम जो है फोर काइंड्स ऑफ सेल से मिलकर बना होता है, tracheid, vessel, xylem fibre, xylem parenchyma. तो गाइस आप इसमें बताएंगे कि कौन सी लिविंग सेल है, कौन सी नॉन लिविंग सेल है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये चीज़ बताएंगे। देखें कि आप लोग को पिछला कितना याद है नाइन्थ का। फ्लोएम क्या है, फ्लोएम जो है डिस्ट्रीब्यूट करती है फूड जो कि लीफ में प्रिपेयर हुआ है डिफरेंट पार्ट्स ऑफ प्लांट में। अब ये जो स्पेशलाइज्ड कंडक्टिंग टिश्यू हैं, तो जाइलम में कुछ देख लेते हैं। जाइलम जो है वाटर का ट्रांसपोर्ट करती है मिनरल साल्ट का रूट से अदर पार्ट ऑफ प्लांट में। ये जो है जो फूड के ट्रांसपोर्टेशन को हम ट्रांसलोकेशन बोलते हैं। फूड के ट्रांसपोर्टेशन को एक अलग टर्म दे दिया गया जिसको हम ट्रांसलोकेशन बोलते हैं। तो ट्रांसलोकेट करता है फूड एक्वस फॉर्म में लीफ से अदर पार्ट ऑफ बॉडी में। ये पैसिव ट्रांसपोर्ट होता है, इसमें जो है एनर्जी रिक्वायरमेंट नहीं होती, इसमें कोई एटीपी खर्ची नहीं होती है, पैसिव ट्रांसपोर्ट है। बट फूड के ट्रांसपोर्ट में एक्टिव होता है, मतलब इसमें एटीपी खर्च होती है।
एनर्जी लगानी पड़ती है भाई प्लांट को फूड करने के लिए, भाई खाना खाने के लिए तो काम करना ही पड़ेगा ना, अगर पेट भरना है तो। वेसल्स और जो ट्रैकियार्ड्स हैं वो देखिए आंसर्स तो यहीं मिल गया है, चलिए कोई बात नहीं, फिर भी आप कमेंट कर चुके होंगे। वेसल्स और जो ट्रैकियार्ड हैं ये डेड सेल्स होते हैं, और जो सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल्स होते हैं फ्लोएम में ये लिविंग होते हैं। जाइलम टिश्यूज जो है फोर टाइप्स के होते हैं, पीछे हमने देखा कि vessel, tracheid, xylem fibre, xylem parenchyma. Tracheid और वेसल्स में क्या डिफरेंस है, तो देखिए जो इलोंगेटेड होते हैं, थिन होते हैं, और इनके जो एंड में टैप मतलब कि एंड में टैपरिंग होते हैं, मतलब ऐसे होता है इनके एंड पे, ओके। और ये क्या होता है, ये इलोंगेटेड होता है बट ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। आप ये सब चीज़ें नाइन्थ में पढ़ के आ चुके हैं, इसलिए इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की मुझे ज़रूरत नहीं है। ये थिक लिक्विफाइड वॉल्स होती हैं, पिट्स इसके अंदर छोटे छोटे ऐसे ऐसे मतलब होते हैं, लिक्विड फाइड वॉल ये भी होते हैं पिट्स के थ्रू। इसमें वाटर ट्रांसपोर्ट होता है पिट्स से एक, एक ट्रैकियार्ड से दूसरे ट्रैकियार्ड में। इसमें एंड वॉल्स होती हैं, मतलब कि लास्ट में ऐसे है, फिर ये दूसरा शुरू, तो यहाँ पर एंड वॉल्स होती है, ये ओपन होती हैं एक दूसरे में। सो, जो वाटर मूव्स होता है एक उसे दूसरे उसमें। अगला ये जो दे रहा है कि जैसे कि रूट हेयर से वाटर ऑब्जर्व हुआ सॉइल से रूट हेयर के थ्रू, ये वाटर में मिनरल्स और सब डिजॉल्व है जाइलम रूट जाइलम के थ्रू गया, फिर जाइलम स्टेम में गया, फिर जाइलम सिस्टम पे गया और फिर लीफ में पहुंच गया जहां पर इसकी रिक्वायरमेंट है। Transport of water and dissolve mineral, तो ये गार्ड सेल के थ्रू मैंने न्यूट्रिशन में बताया था कि कैसे क्या होता है। तो जैसे evaporation of water from the surface of leaves through stomata से एवप ये ट्रांसपीरेशन क्या बोलते हैं, जो वाटर एवापोरेट हो जाता है स्टोमेटा से, इसी को हम ट्रांसपोर्टर बोलते हैं। तो रूट्स जो है फिर से वाटर लाती है। जैसे कि इधर ऐसा होता है कि अगर इधर वाटर कम हो तो फिर रूट जो है वाटर ऊपर पहुंचाने लगती है। Transport of foods and other substance, photosynthesis के थ्रू फूड्स बनता है। फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो फूड होता है लीव्स में प्रोड्यूस होता है by the process of photosynthesis. Translocation क्या होता है, जो फूड प्रोड्यूस होता है उसको transport various part of plants को ही हम ट्रांसलोकेशन बोलते हैं। लीव में बना फूड और फिर वेरियस पार्ट ऑफ प्लांट्स में पहुंच गया। अब देखिए इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं। ट्रांसलोकेशन क्या है, ट्रांसपीरेशन क्या है, डिफ्रेंशिएट करिए, आप सब देख देख चुके हैं, आप लोग इसको कर लीजिएगा। क्वेश्चन जो नहीं समझ में आए बताइएगा। अब देखते हैं एक्सक्रेशन, ह्यूमन बीइंग में एक्सक्रेशन देखते हैं अगला। तो सर फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए इस पार्ट्स क्या क्या होते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम में? तो ये राइट किडनी है, ये लेफ़्ट किडनी है, मतलब वन पेयर ऑफ़ किडनी होती है, वन पेयर ऑफ़ किडनी होती है। फिर ये जो है रीनल आर्टरी है और ये रीनल वेन है। उसके बाद ये क्या है, ये यूरेटर है, वन पेयर ऑफ़ यूरेटर होता है और एक यूरिनरी ब्लैडर होता है और एक यूरेथ्रा होता है। तो एक्सक्रीशन क्या होता है, process of removal of harmful metabolic waste, all types of waste, metabolic waste, जितने भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी में जितने भी वेस्ट प्रोड्यूस हुए हैं, वो सी ओ टू है, नाइट्रोजनस वेस्ट है, फेकस है, जितने भी स्टूल जितने भी है, उन सभी वेस्टेज को रिमूव करने के प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं, एक्सक्रीशन बोलते हैं। आर्गन क्या क्या होते हैं, एक पेयर ऑफ किडनी होती है एब्डोमिनल कैविटी, और एक पेयर ऑफ यूरेटर होता है, एक यूरिनरी ब्लैडर होता है और एक यूरेथ्रा। क्या क्या मेटाबॉलिक वेस्ट होते हैं, यूरिया होता है, यूरिक एसिड होती है, सी ओ टू होता है और वाटर होता है। नेफ्रॉन्स देखिए जो है हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम में millions of long coiled tubes tubules होते हैं जिसको हम नेफ्रॉन बोलते हैं, जो हमारे किडनी में प्रेजेंट होते हैं। और ये जो फंक्शनल यूनिट होते हैं, फिल्ट्रेशन की फंक्शनल यूनिट होते हैं जो कि किडनी में होते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो है तो there are millions long of coiled tubule called nephron in kidney, they are functional unit of kidney. तो इसमें एक ये जो है ये ये बामन कैप्सूल होती है जो कि हॉलो शेप की होती है और इसके पास जो ब्लड कैपिलरीज का बंडल होता है जिसको हम ग्लोमेरुलस बोलते हैं, जो कि एक एंड से रीनल आर्टरी से अटैच होता है। फिर ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, वहाँ पर एक कलेक्टिंग डक्ट होती है। ये देखिए यहाँ पर देख रहे होंगे क्या होता है, एक्सक्रीटरी प्रोसेस क्या होता है। तो फिल्ट्रेशन होता है, पहले रीनल आर्टरी जो है ब्लड लेकर आती है, जिसमें रीनल आर्टरी में जो है जितना भी मतलब कि मिक्स ब्लड होता है, वो ग्लोमेरुलस में वो फिल्ट्रेशन होता है, ये ग्लोमेरुलस है, यहाँ पर फिल्ट्रेशन होता है। तो बोमन कैप्सूल में glucose, amino acid, salt, urea ऐसी जो चीज़ें होती हैं जो इंपॉर्टेंट हैं वो एक बार अब्जॉर्ब कर ली जाती हैं। उसके बाद क्या होता है कि फिर ये यहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन रीअब्जॉर्प्शन होता है। Reabsorption is a process by which filtrate moves to tubules where water, glucose, amino acid are absorb the surrounding. मतलब जो भी चीज़ें फिर से दोबारा रिक्वायरमेंट है बॉडी को, उसको ऑब्जर्व फिर से रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। फिर यूरिन फॉर्मेशन क्या होता है, जो भी वेस्ट मटेरियल होता है जो ऑब्जर्व नहीं किया जाता प्लस नाइट्रोजेनियस वेस्ट, वो जो है कलेक्टिंग डक्ट में कलेक्ट हो जाते हैं। फिर वाटर आता है तो ये फिर यूरिन बन जाता है, यूरिन बन जाता है तो यूरिन ब्लैडर में जाता है, फिर स्टोर होता है, फिर यूरेथ्रा से बाहर निकाल के दिया जाता है। तो कि किडनी के फंक्शन और फेलियर क्या है, तो osmoregulation is the control of water content and mineral of salt. जो ऑस्मो रेगुलेशन के थ्रू मतलब कितना वाटर चाहिए वो पूरा कंट्रोल करता है ये मिनरल्स बॉडी को। Kidney responsible for osmoregulation के लिए किडनी रिस्पॉन्सिबल होती है क्योंकि यही फिल्ट्रेशन करती है। किडनी फेलियर क्या होता है, कैन हैपन थ्रू इन्फेक्शन हो जाता है, इंजरी हो जाती है, कहीं एक्सीडेंट हो गया, बहुत ज़्यादा चोट लग गई, या फिर ब्लड का रिस्ट्रिक्ट फ्लो फ्लो जो है रिस्ट्रिक्ट हो जाता है, रुक जाता है, बा, बाधित हो जाता है, तो ऐसे किडनी फेलियर हो जाते हैं। एक ये जो है एक डायलिसिस है या फिर डायलिसिस के थ्रू प्रिवेंट किया जा सकता है, ट्रीट मतलब सॉरी ट्रीट किया जा सकता है, इसके इलाज ट्रीटमेंट किया जा सकता है, या फिर दूसरी किडनी ट्रांसप्लांट कर दी जाए। डायलिसिस जो है एक बोल सकते हैं कि आर्टिफिशियल किडनी है। प्रिंसिपल्स क्या है डायलिसिस के? तो डायलिसिस एक मशीन होती है लॉन्ग सेलुलोज ट्यूब्स की, एक कॉइल्ड होती है मतलब टैंक में, बुक्स में, बुक में डायग्राम दिया आप देख लीजिएगा। तो इसमें जो जितने भी डायलाइजिंग सोल्यूशंस होते हैं, फिर जो आर्टरीज हैं ब्लड फ्लो मशीन्स में जोड़ दिए जाते हैं। उसके बाद ये सेलुलोज ट्यूब्स फाइबर है, ऑब्जर्व करता है वेस्ट को, और फिर से जितने सोल्यूशन ये जितनी भी चीज़ें उसको ब्लड में ही रहने देता है, फिर ये वेन्स के थ्रू बाहर निकाल दिया जाता है, फिर से ब्लड उस मतलब कि जिस पर्सन का डायलिसिस करवाया जा रहा है उसके बॉडी में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। देखिए ये क्वेश्चंस हैं, करिएगा इन लोग इस सारे क्वेश्चंस को। अब प्लांट में एक्सक्रेशन देखते हैं, एक्सक्रेशन इन प्लांट। तो प्लांट्स वेस्ट स्टोर होते हैं वैक्यूल्स में, आप नाइन्थ में जा देखे हैं। तो गैसेस वेस्ट जैसे सी ओ टू है या ओ टू है, फोटोसिंथेसिस में स्टोमेटा पोर्स के थ्रू रिमूव कर दिए जाते हैं। लिक्विड वेस्ट है तो ये जो है ट्रांसपिरेशन या फिर आपने देखा होगा कि जो गोंद होती है ये सब उसके प्लांट्स के वेस्ट होते हैं जो कि इस बाग में रहते हैं, तो वो लिक्विड वेस्ट होता है, उसको प्लांट सेक्रेट करते हैं। देखिए some waste are stored in dead cell of leaves, जो कि जो बाद में से, ए, जो प्लांट्स गिरा देता है, जो लीव्स सेड हो जाती हैं, उनमें भी कुछ वेस्ट स्टोर होता है। उसके बाद जो गम्स हैं, गोंद जिसको बोलते हैं, ऑयल्स हैं, वो स्टोर होते हैं जाइलम में। और कुछ अदर मटेरियल्स हैं जो कि नोट्स सॉइल में जो मतलब कि जैसे नोट्स होते हैं उनके थ्रू सॉइल में भी रिमूव कर देता है प्लांट। ये क्वेश्चंस हैं, एक्टिविटीज़ हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो एक्टिविटीज़ हैं आप लोग कर लीजिएगा। अगर आपको कोई एक्टिविटीज़ में ना समझ में आए तो आप मुझे बताइएगा, मैं फिर अलग से वीडियो बना दूंगा, आप लोग कमेंट करिएगा इस एक्टिविटी की भी। आई होप इतनी भी टफ एक्टिविटी नहीं है, मुझे लगता है कि इस सब समझ में आ जाएंगी। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। और अगर आप हमारे अभी हमारे यूट्यूब चैनल का मेंबर नहीं बने हैं तो आप हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल के मेंबर्स बन जाइए। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर फ्रेंड्स आपको इसकी ये नोट्स चाहिए तो मैं तो इसको तो अपलोड कर दूंगा। अगर आपको हैंड रिटन नोट चाहिए तो एक हमारे चैनल एजुकेशन बास्केट है, उसमें जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पहले उसके मेंबर बन जाइए, उसके बाद फिर आपको वहाँ पर हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगी।